तो आज हम बनाने जा रहे हैं paneer do pyaza और एकदम ढाबा स्टाइल paneer do pyaza है, लेकिन इसमें कुछ भी मैंने बटर यूज़ नहीं किया है, कोई काजू का पेस्ट यूज़ नहीं किया और कलर देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। सिर्फ प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन से ही बनेगा और बहुत ही सिंपल रेसिपी है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी, एकदम ऑथेंटिक ढाबा फ्लेवर है इसमें। और इसके लिए मैं आपको एक सीक्रेट तरीका बताऊँगी, ट्रिक्स बताऊँगी जो इस वीडियो के अंत में है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए जल्दी से बना लेते हैं। तो paneer do pyaza है तो ऑफकोर्स दो तरीके से हम प्याज को काटेंगे। तो यहाँ पर एक मैंने रफली चॉप कर लिया है प्याज को और दूसरा मैंने इसे लंबाई में काट लिया है। और जो रफली मैंने प्याज को चॉप कर लिया है इसका मैं पेस्ट बनाऊंगी। तो मैं पेस्ट बनाने के लिए एक मिक्सी, ड्राई मिक्सर ग्राइंडर मैंने लिया है और इसमें मैं प्याज डाल दे रही हूँ। साथ ही साथ मैं इसमें डालूंगी एक इंच कटी हुई अदरक और एक हरी मिर्च। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो आप ज़्यादा हरी मिर्च भी ले सकते हैं। तो इन सबको बिना पानी के हम एक अच्छा सा इसका पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका पेस्ट बना है, एकदम स्मूथ सा पेस्ट बना है। चलिए पेस्ट बन गया है हमारा। अब हम इसमें इसी में डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े टमाटर लिए हैं, रफली चॉप कर लिया है उनको, और मैं इनको इसी मिक्सी में डालकर इनका प्योरे बना लूँगी। यहाँ पर भी पानी नहीं डालना है। तो हमारा onion पेस्ट तैयार है, tomato पेस्ट तैयार है। चलिए बनाते हैं अब। तो एक कढ़ाई गरम कर ली है, उसमें मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाल ली है। तेल में डाल लिया है आधा चम्मच जीरा। अब जीरे को तड़कने देंगे और ये देखिए जीरा तड़कने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन। यहाँ पे दो लहसुन की कलियों को मैंने क्रश कर लिया है। तो लहसुन को बस हमें थोड़ा golden brown होने तक पकाना है इसमें लगभग दो तीन मिनट के लिए। और जैसे हमारा लहसुन पकने लगेगा हम इसमें अपना प्याज का और अदरक वाला पेस्ट डाल देंगे। तो लहसुन मेरा पक गया है। अब इसमें onion और ginger का पेस्ट मैं डाल रही हूँ और इसको भी अच्छे से चलाना है। तो यहाँ पर थोड़ा आपको टाइम लगेगा, लेकिन यही खासियत है हमारी हिंदुस्तानी खाने की। करीब छः से सात मिनट तक इसको पकाना है अच्छे से, तब तक जब तक onion जो है golden brown ना हो जाए। और यहीं से टेस्ट आता है। प्याज का कच्चापन रह जाए तो अच्छा नहीं लगता, तो उसको आपको अच्छे से भूनना पड़ेगा। अब इसमें मैंने डाल दिया टमाटर, और टमाटर को भी पाँच से छः मिनट तक इसमें अच्छे से भून लेंगे जब तक टमाटर पूरी तरह से पक ना जाए, तेल ना छोड़ने लगे। और ये सब चीज़ आपको लो आंच पे करनी है, एकदम धीमी आंच पे धीमे धीमे इनको भूनना है। और सही मानिए जब आप धीमी आंच पे देर तक मसालों को भूनते हैं, जब प्याज, लहसुन और टमाटर को भूनते हैं, तो उनका स्वाद बहुत ज़्यादा और खिल के आता है। तो ये अगर वैसे अगर समय की कमी हो तो आप जल्दी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप धीमी आंच पे भूनेंगे ना तो फिर आप कहेंगे कि वाकई तनुश्री ने सही कहा था, टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो चलिए हमारे टमाटर ने तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें डालेंगे हमारे ड्राई मसाले। तो मैंने यहाँ पर डाला है धनिया पाउडर एक चम्मच और जीरा पाउडर आधा चम्मच और garam masala एक चम्मच।
और इन सभी को हम आपस में अच्छे से भून लेंगे बस तीन से चार मिनट के लिए। इसमें हल्दी और लाल मिर्च को जो है मैंने बाकी मसालों के साथ नहीं ऐड किया है, बल्कि बाद में ऐड किया है। रीज़न इसका ये है कि हल्दी और लाल मिर्च का जो पर्पस है इसमें कलर लाने के लिए, और बढ़िया सा कलर मैंने इसमें लाने की कोशिश करी है, इसलिए मैंने इसमें जो है कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। लेकिन अगर मैं बाकी मसालों के साथ पहले इसमें डाल दूँ तो इन द प्रोसेस वो ज़्यादा पक जाएगा और उसका कलर जो है ख़राब हो जाएगा, और वो हम नहीं चाहते हैं। इसमें हम ऑथेंटिक ढाबे वाला कलर चाहते हैं और वो तभी आएगा जब हम हल्दी और लाल मिर्च को बहुत ज़्यादा तेल में ना पकने दे। ढाबे वगैरह में वो लोग फूड कलर यूज़ करते हैं, हम लोग यहाँ फूड कलर यूज़ नहीं कर रहे, लेकिन वो ऑथेंटिक कलर हम रिक्रिएट कर रहे हैं। तो कुछ ट्रिक्स हैं जो आपको इस तरीके से अपनानी होगी। हल्दी और लाल मिर्च को, और कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ करिए, उससे बहुत बढ़िया कलर आता है। तो हल्दी और लाल मिर्च को थोड़ा लास्ट के जिस पानी डालने से थोड़ी देर पहले ही बस डालना है, ताकि वो कलर जो है इसका बरकरार रहे और बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। बस थोड़ी देर बाद इनको भूनने के बाद हम डालेंगे हल्दी पाउडर लगभग एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर लगभग आधा चम्मच। मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज़ किया है, जिससे एक बहुत बढ़िया लाल रंग आता है। साथ ही साथ कसूरी मेथी का पाउडर लेंगे आधा चम्मच। कसूरी मेथी मैं साबुत नहीं इस्तेमाल करती क्योंकि वो ऊपर तैरते रहते हैं, ग्रेवी में अच्छे नहीं लगते, तो पाउडर बना के यूज़ करिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है और फ्लेवर भी अच्छा आता है। तो सबको आपस में मिला लिया। अब मैंने अपने बाकी के बचे हुए प्याज मैंने इसमें डाल दिए और प्याज को भी बस ट्रांसलूसेंट होने तक इसमें भूनेंगे लगभग दो तीन मिनट तक, जब तक वो हल्के से ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाते। बहुत ज़्यादा हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है प्याज को यहाँ पर। और प्याज हमारे ट्रांसलूसेंट हो गया। अब इसमें मैं डालूंगी आधा कप पानी। तो आधा कप पानी डाल के भी अच्छे से मिला लेंगे और बस अब थोड़ा इसमें नमक मिला देंगे स्वाद अनुसार और वेट करेंगे जब तक ये ग्रेवी जो है थोड़े इसमें बुलबुले आने लग जाएं, जब तक ये बबल होने लग जाए। और उसके बाद मैं डालूंगी हमारे paneer, जो मैं यहाँ पे 200 ग्राम paneer लिया है। paneer को बड़े-बड़े चंक्स में मैंने काट लिया है। paneer को मैं फ्राई नहीं करती, उससे paneer हार्ड हो जाता है, रबरी और चुई हो जाता है। आप चाहे तो हल्का सा फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे इसी तरह से पसंद है। साथ ही साथ एक चुटकी यहाँ पे मैंने चीनी डाली है। ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन इससे जो है टमाटर की खटास जो एसिडिटी होती है उससे बैलेंस हो जाता है। तो अगर हो सके आप डालिएगा, नहीं हो सके तो अगर नहीं चाहते हैं तो भी it's okay, कोई बात नहीं। तो paneer हमारा तैयार हो गया। अब है जो वो फाइनल स्टेज, जो ढाबा वाला स्टाइल इसमें लेकर आएगा, तो वो है smokey flavour. smokey flavour जो ढाबे में अक्सर बनता है, जो चूल्हे में बनता है, जो लकड़ी की आंच में बनता है या कोयले की आंच में बनता है, जो उसका फ्लेवर ही कुछ और होता है। लेकिन घर में हम गैस में बनाते हैं तो वो फ्लेवर नहीं आ पाता है। उसी को थोड़ी सी चीटिंग करेंगे। तो यहाँ पे एक कोयले को बहुत अच्छे से मैंने गर्म कर लिया है गैस के ऊपर और एक कटोरी डाल के उसके ऊपर मैंने कोयला डाल के उसमें घी डाल दिया एक चम्मच और उसको ढक दिया है। पंद्रह मिनट के लिए इसे ढक देंगे और पंद्रह मिनट तक इसे खोलना नहीं है, अच्छे से धुआं उसमें एब्जॉर्ब हो जाना चाहिए। और पंद्रह मिनट हो गया है, अब इसको निकाल के बाहर कर लेंगे और एक बार ग्रेवी को आपस में मिला लेंगे ताकि smokey flavour पूरी तरह से अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए।
और हमारा ढाबा स्टाइल paneer do pyaza एकदम तैयार है। ये देखिए एकदम बढ़िया सा paneer do pyaza. लेकिन एक और चीज़ मैं इसमें करूँगी जो इसको और ज़्यादा इसका टेस्ट एनहांस करेगा, वो है एक चम्मच इसमें घी डाल देंगे। तो एक चम्मच घी या बटर जैसे टिपिकली ढाबा में ऊपर सब्जियों के डाल के आता है और बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगता है। गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी मैंने पनीर ऊपर से ग्रेट करके डाल दी है। तो ये बन गया हमारा एकदम ऑथेंटिक ढाबा स्टाइल paneer do pyaza. इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। और अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल बटन को दबाना ना भूलें। इंस्टाग्राम और फेसबुक में भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो ये बढ़िया सी RECIPE ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये RECIPE कैसी लगी। तो मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग RECIPE के साथ, तब तक happycookingtoyou.